मंगलाचरण। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वज्झायाणं नमो लोये सव्यसाहुणं। मंगलं भगवान वीरो, मंगलं गौतमो गणि, मंगलं कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनम्। मंगलमय मंगल करण वीतराग विज्ञान नमो ताहि जाते भई अरिहंतादि महा। करि मंगल कर हो महा ग्रंथ करन को काज जाते मिले समाज सब पावे निज पद राज। इस भव के सब दुख निके कारण मिथ्या भाव तिनकी सत्ता नाश करी प्रगटे मोक्ष उपाय। आचार्य कल पंडित टोडरमल जी की अनुपम रचना मोक्ष मार्ग प्रकाशक ग्रंथ, जिस पर अपनी चर्चा चल रही है। पेज नंबर तिरासी, चौथा अधिकार, 83 पेज। टोडरमल जी की आश्रव तत्व संबंधी भूल के अयथार्थ श्रद्धान में कल हमारी चर्चा हुई थी। कैसे इस जीवादि सात तत्व प्रयोजन भूत को यह जीव अनादि से अप्रयोजन भूत मान रहा है। क्रिया तो कर रहा है कार्य की, और मान क्या रहा है, देह का कार्य हो रहा है। कार्य की रुचि तो है इसकी स्वयं की, और देह का एक क्षेत्र अवगाह संबंध होने से, आधारभूत होने से देह की क्रिया को जीव की क्रिया मानता है। और ये बात आज की तो है नहीं, ये बात अनादि की है, मतलब अगृहीत मिथ्यात्व की है कि जब जब से इसने आंखें खोली हैं तब सबसे इसके शरीर का संबंध रहा है, और शरीर के ही कर्ता को ही, शरीर के कर्ता ही जीव के कर्ता को माना है, मतलब शरीर के करने को ही जीव का कर्ता माना।
उसी बात में कल आश्रव तत्व संबंधी अयथार्थ श्रद्धान में टोडरमल जी ने हमारे लिए सबसे पहले तो कहा था कि मोह के उदय से मोहिनी, दर्शन मोहिनी में मिथ्यात्व और चारित्र मोहिनी में कषाय आदि भाव होते हैं। और उसके बाद कहा कि ये जो आश्रव भाव है, मिथ्यात्व, अवृत्ति, प्रमाद, कसाय, यह जीव के स्वभाव ज्ञान दर्शन शक्ति से युक्त इसको एक में एक मिला हुआ मानता है। क्यों मानता है? क्योंकि जब जब हम शुभ भाव रूप परिणमित होते हैं, जिनालय जाते हैं, व्रत उपवास आदि करते हैं, पूजन करते हैं, स्वाध्याय करते हैं, तब ये शरीर विद्यमान रहता है। और जब हम क्रोध, मान, माया, लोभ परिणाम करते हैं, अशुभ भाव करते हैं, है? किसी पर द्रव्य के प्रति परिणमाने की उसको कोशिश करते हैं, तब यह शरीर विद्यमान रहता है। तो आखिर जब दोनों जगह है, यह शरीर विद्यमान रहता है और जीव वहाँ पर रहता है, तो इसकी यह भूल हो जाती है कि दोनों परिणामों का कर्ता मैं हूँ। जबकि स्वभाव ज्ञान दर्शन शक्ति से युक्त और कर्मोपाधीन मोहिनी कर्म, उसके कारण विपरीत भाव। स्वभाव में अशुभ भावों की एक रंच मात्र भी कण नहीं है। आई बात समझ? और अशुभ भावों में यह शुभ भावों को डालता है। आई नहीं, नहीं आई समझ? देखो, आधारभूत एक होने से शरीर और जीवात्मा का एक रूप पिंड दिखाई देने से इसका ज्ञान दर्शन शक्ति से युक्त शुभ भाव है। आई बात समझ में? ज्ञान दर्शन ज्ञान दर्शन शक्ति सुख चेतना इसका स्वभाव है। अब जब ये विभाव रूप परिणाम, क्रोध किया, मान किया, लोभ किया, परद्रव्यों में राग द्वेष आदि की क्रिया की, तो अब ये क्या है? ये विभाव भाव है, स्वभाव भाव तो है नहीं। स्वभाव भाव जो कि किसी भी पर्याय में जाए वह नित्य रहे, हमेशा रहे, परमानेंट रहे। स्वभाव में स्वभाव का जो गुण है वो एक रंच मात्र भी बाहर ना निकले, वो कहलाता है स्वभाव। अब बताओ क्रोध कितने समय रहता है, मान कितने समय रहता है, लोभ कितने समय रहता है, किसी वस्तु का परिग्रह इकट्ठा करने की इच्छा कितने समय रहती है, बताओ? क्षणभंगुर रहती है। कभी कोई चीज अच्छी लगती है, कभी खराब लगती है, है? कभी किसी से राग होता है, कभी किसी से द्वेष होता है। तो कहते हैं कि जो परमानेंट नहीं वो विभाव, और जो परमानेंट वो स्वभाव। आई बात समझ में? अब क्या है कि यह जीव दोनों को कैसा मान रहा है? एक एक एक, कि सब कुछ क्या है? एक है, जबकि दोनों भाव अलग अलग है। यही तो आश्रय भाव है, यही तो कर्म बंधन के कारण है। भाई आपकी अनादि से भूल ये रही कि आपने जो क्रिया की उसमें अपने शरीर को खड़ा हुआ माना और शरीर के प्रति ही आपने उसको सामने रख के सारे कार्य किए, यही आश्रव भाव है। आश्रव भाव क्या? आश्रव मतलब कर्म का आना और कर्म रूपी आने के भाव करना, सो आश्रव भाव।
आई बात, आश्रव मतलब आना। अब जो आ रहा है वो क्यों आ रहा है? बोले आपने ऐसे भाव किए इसलिए आना हो रहा है, तो ये आश्रव भाव है। फिर उसके बाद टोडरमल जी ने कहा कि देखो इसलिए ये भिन्नता भाषित नहीं होता है ना, क्योंकि एक ही काल है और एक ही आधार है। उसके बाद बोले कारण तो विचार का है, आपको भेद विज्ञान करना पड़ेगा, है ना। जैसे आप सब लोगों को दूध में घी दिखता है कि नहीं दिखता? कैसे दिखेगा? दिखता है, दूध में घी दिखता है। ऐसे ही इस पुद्गल परमाणु के बीच में, स्वभाव में, अंतरंग में जीव पड़ा हुआ है, वो क्यों पृथक नहीं दिखता है शरीर से? वहां पर भी तो क्रिया होती है, वहां पर भी तो दूध को उबालना, सब कुछ करना करके घी, मतलब मुझे बताओ, इतनी महिलाएं चतुर रहती हैं कि एक किलो घी में कितने ग्राम घी है उतना ग्राम बता देती हैं कि इसमें सौ ग्राम घी निकलेगा। है कितना ग्राम? सौ ग्राम घी। अरे ये तो दूध है, एक लीटर का है, ये कैसे बताया? बोले मुझे पता है इसमें सौ ग्राम दूध निकलेगा, और अगर आप भैंस का होगा ना तो उसमें डेढ़ सौ ग्राम घी निकल आएगा। अच्छा आपने निकाल भी लिया? हाँ मुझे पता है, वो आप निकाल लो, सौ परसेंट की बात है, करके देख लो। और उन्होंने किया और वो डेढ़ सौ ग्राम घी निकला भैंस के दूध का। कैसे निकला? मतलब भेद विज्ञान की दृष्टि तो है। इन इन छोटे इन इन ने, नेत्र इंद्रिय के कारण जब हमारी बुद्धि इतनी स्थूल हो गई है, इतनी सूक्ष्म हो गई है कि एक लीटर के दूध में हम घी को नाप लेते हैं, तो सोचो भेद विज्ञान की कला तो उससे भी सरल है। <laughs> उसके लिए तो पापा इन आंखों की भी जरूरत नहीं है, इन नेत्रों की भी जरूरत नहीं, ना दूध की जरूरत है, ना घी निकालने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि जानने वाला, निकालने वाला, ज्ञान करने वाला तो तेरा स्वभाव है, उसमें तो वह परिपूर्ण दशा में पड़ा हुआ है, है? तो अकेली क्या करना है? दृष्टि घुमाना है। तो टोडरमल जी ने कहा ये तो कारण सब विचार करके ही होंगे, विचार करके काम नहीं करना, दुकान नहीं खोलनी, दुकान नहीं जाना, खाना नहीं बनाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, केवल क्या करना? विचार। कि बोले ये काम तो किससे होंगे? विचार करने से होंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो तुम्हारे आकुलता रूप भाव हो रहे हैं, मिथ्यात्व कषाव आकुलता का कारण है, दुख देने वाले हैं, प्रकट में दिखाई देते हैं। तो क्या करता है, मूल में गलती तो होती है इसकी खुद की, क्योंकि इसने अपने स्वभाव को भूलकर अपने भाव परद्रव्य में लगाए, और जब परद्रव्य में लगाए तो उससे राग हुआ, और राग हुआ तो आपने उसको परिणमाने की कोशिश की। अब वो परिणमा नहीं तो आपने क्या किया? क्रोध किया। तो बोले दुखी तो क्रोध से होता है, उसको चाहने की इच्छा हुई तो कहा दुखी तो लोभ से होता है।
लिखा कि नहीं टोडरमल जी ने? है? बोले, दुख तो ये है कि तेरी चाहना दुख है, तेरी मान्यता दुख है, तेरी दृष्टि दुख है। दुख ये नहीं है कि वो परद्रव्य नहीं आ रहा है, कि परद्रव्य मेरे रूप पर्ण में क्यों नहीं कर रहा है, या संसार की सामग्री मुझे क्यों नहीं मिल रही है। बात तो दुख इसमें है कि अरे भाई तूने चाही क्यों? बताओ। सब प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं। बताओ, बनना चाहते हैं कि नहीं? वो नहीं बन पा रहे हैं। अरे हम नहीं बन पा रहे हैं, हम खाना नहीं खाएँगे, हम ये नहीं करेंगे, हम कहीं नहीं जाएँगे, किसी से नहीं मिलेंगे, रोना रोना, धोना धोना धोना, दुखी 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 दुखी। पड़ोसी निकला, क्यों भैया ये क्यों है एक हफ़्ते से दुखी है? बोले इसको प्रधानमंत्री बनना है। अब बताओ, किसकी गलती? किसकी गलती प्रधानमंत्री बनने की? यार जो होना ही नहीं है, परद्रव्य तेरे रूप परिणाम है नहीं और तू दुखी होता रहे तो इसमें गलती किसकी मानी जाएगी? स्वयं की मानी जाएगी ना। स्वयं ने क्यों सोचा? स्वयं क्यों परद्रव्य को परिणमाना चाह रहा है? तो बताओ, सुधार कहाँ करना है?
जबकि जैसो होने है ऊंचो है। अन्ना हजारे ने उपवास करियो केजरीवाल ने हाथ मार गए।
केजरीवाल। <laughs> अन्ना हजारे ने उपवास किए और केजरीवाल मुख्यमंत्री बन गए। तो बताओ देखो, क्या है कि देख, सोचने में गलती है। कहा देखो, और वह वह गलती हमें महसूस क्यों नहीं होती? क्यों इसलिए नहीं होती है? टोडरमल जी ने लास्ट में कहा कि अपने किए भाषित होते नहीं। यह जीव इस संसार में अपनी गलती को मानने वाला नहीं है। केवल जब भी परद्रव्य नहीं परिणमे तो परद्रव्य को गलती ठहराने वाला है और दुखी होने वाला, उससे दुख कुछ कम होने वाला नहीं। ये सब कल आश्रव तत्व संबंधी यथार्थ श्रद्धान बताया था। देखो, टोडरमल जी ने यहाँ पर कर्मों के आने को आश्रव कहते हैं, ये बात बिल्कुल नहीं कही। सिर्फ़ इतना कहा कि भाई तू परद्रव्य को परिणमाना छोड़ दे, वे ही आश्रव भाव हैं। आश्रव भाव मिथ्या अवृत्ति प्रमाद कषाय रूप भाव है, इनसे कुछ ना कुछ आएगा। क्या आएगा? जिसके कारण तू संसार में आगामी काल में दुख उत्पन्न करेंगे, ऐसा तुझे दिखाई नहीं देता। कौन दुखी उत्पन्न करेगा? जिनको मैं परिणमा रहा हूँ, ये दुख उत्पन्न करेंगे आगामी काल में कि जो तूने परिणमाने की कोशिश की और जो तेरे भाव, वो जो बंधे, जो कर्म का बंधन हुआ, वो तेरे को आगामी काल में दुखी करेंगे। जो आग, तो दुखी ऐसा मानता नहीं है। वो ऐसा मानता है कि ये द्रव्य जड़ कर्म मेरे हैं, जड़ द्रव्य मेरे हैं, मैं इनको अपने रूप परिणमा लूँ और अपनी गलती स्वीकार नहीं करता। अब आती है तिरासी नंबर पेज पर बंध तत्व संबंधी अयथार्थ श्रद्धान, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, बंध किसे कहते हैं? जीव, अजीव, आश्रव, बंध।
कर्मों का एक
कर्मों का रुकना, सो क्या है?
एक चित्र बंद बंद।
बंद है। अब देखो, अब टोडरमल जी यहाँ पर एक नादान बच्चे को बंध बता रहे हैं कि देखो क्या है। आखिर इस संसार में जो बंद है वह हमें दिखाई कैसे देता है? कैसे दिखाई देता है कि हमें, हम बंधे हुए हैं। आप बंधे हुए हो, हम आपसे बोले आप लोग बंधे हुए हो, किसी से बंधे हो? तो बोले हाँ हम बंधे हैं। बोले किससे बंधे? बोले हम स्त्री से बंधे, हम बच्चों से बंधे, हम घर मक से बने, हम दुकान से बंधे, हम व्यापारियों से बंधे, हम बंधे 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 हैं। लेकिन बंधे हुए तो दिखाई देते नहीं। भाई बंधना तो ये होता है कि रस्सी से बंधे वह बंधना बंधना कहलाता है, लेकिन बंधे हुए हैं किससे? मोह से बंधे हुए हैं। तो किंचित मात्र कुछ दुख तो है। कोई ऐसा व्यक्ति है, कोई ऐसा पदार्थ है जो तुम्हारे लिए अदृश्य रस्सी को दूसरों को अदृश्य दिखाई दे रही है और तुम्हें वह रस्सी आंखों से दिखाई दे रही है। आई बात समझ में कि कौन सा ऐसा पदार्थ है जिससे तुम बंधे हुए दिखाई दे रहे हो? तुम चाहे तो हम स्वतंत्र रहे, दस किलोमीटर घूमने जाएं, लेकिन नहीं जा पाते। क्यों? शरीर में सामर्थ्य नहीं है। तो किसने बांधा? तुम चाहते हो कि भाई हम शिखर जी, हम सोनगढ़ में छह महीने रह के आए, क्यों नहीं रह के आ रहे? क्यों भैया किसने बांधा? रहा ना, क्या दिक्कत है? बोले नहीं हम नहीं जा पा रहे। क्यों? नाती पोते खिलाने। तो ऐसी कौन सी रस्सी है कि जो आपकी आंखों में आपको बंधी हुई दिखाई दे रही है और हमें बंधी हुई दिखाई नहीं दे रही, और संसार का प्रत्येक जीव बंधा हुआ है। बताओ है, है कि नहीं? ये बंद है भाई। जो तुमने कमाया, जो तुमने कमाया, कमा के घर मकान तुमने इकट्ठा किया, अब घर मकान इकट्ठा करके अब तुम्हें प्रति क्षण उसको भोगने की वासना पड़ी हुई है। तुम, तुम्हें भोगने की वासना पड़ी हुई है, तो तुम उसके प्रति अपना राग हटा नहीं पा रहे हो। ठीक है, अब राग तुम हटा नहीं पा रहे हो तो तुम उसको छोड़ नहीं पा रहे हो, और छोड़ नहीं पा रहे हो तो बताओ तुमने उसे बांध रखा है कि मकान ने तुम्हें बांध रखा है?
समझ लो
हमने अपन बने है वो मकान।
और एक क्षण अगर हमने ये बेच दिया और वो हो गया किसी दूर का, अब बताओ मुड़ के देखने आओगे?
दुख हो तो मोड़ कर देखे तो दुख हो तो ऐसे देखने
देखने आओगे?
नहीं
<laughs>
दुखी तो है।
नहीं दुख नहीं हो कोनो भी प्रॉपर्टी वो।
मतलब उसके प्रति आपकी राग दृष्टि चली गई। अब चाहे वो तोड़े चाहे वो करे, अभी हम एक ड्रिल से छेद करेंगे तो क्यों कर रहे हो, और जब दूसरे का हो गया तो तुम तो तोड़ भी दो तो हमें उससे कोई लेना देना नहीं। क्या है आखिर? देखो समझने की बात यहां पर है मम्मी, ये बात है कि देखो यहां पर कर्मों के रुकने को बंद नहीं कहते हैं। बात यहां पढ़ के लिखने समझाने पढ़ाने की, एग्जाम में पेपर देने की बात नहीं हो रही। हमें बंध तत्व संबंधी भूल को समझना है।
क्या कह रहे हैं? बंध तत्व संबंधी भूल को समझना है तो हमें उसका श्रद्धान में करना पड़ेगा कि आखिर हम बंधे कैसे हैं। पढ़ाई नहीं करवा रहे हम आपके लिए। अनंत बार कर ली पढ़ाई, कितनी बार मोक्ष मार्ग प्रकाशक पढ़ ली, सब कुछ कर लिया हमने। हम भी जानते हैं कि कर्मों के आश्रय को आने को कहते हैं और जो इकट्ठे हो गए उनको। अब देखो, तुम जैन कुल में हुए, नाना प्रकार के साधन मिले, किसी व्यक्ति को अजैन कुल मिला, उसको नाना प्रकार के दुनिया के साधन मिले, कोई गरीब हुआ, कोई अमीर हुआ, किसी का काम बनता है, किसी का काम रुकता है, कोई यश पाता है, कोई अपयश पाता है, कोई देखने में सुंदर रहता है, कोई कुरूप रहता है, यह सब अवस्थाएँ अलग अलग हो रही हैं कि नहीं? तो ये किसके कारण हो रही हैं? किसके कारण हो रही हैं?
कर्म।
कर्म के कारण हो रही हैं। तो कर्म ये ये जो कर्म पड़े हुए हैं, ये कर्म तुम्हारे लिए दुख देने वाले क्यों हो रहे हैं?
जो अभी जैसे कर रहे हो।
हम हम ने तो राग द्वेष करके बांधे हैं।
देखो, हमने कमाया, अब हम खा रहे हैं, ठीक है ना? हमने कमाया, अब हम खा रहे हैं। <clears throat> किसी ने ज़्यादा कमाया, किसी ने कम कमाया, किसी ने कैसे कमाया, किसी ने कैसे कमाया, उस उस हिसाब से हम अपने सुख, हम अपने असुख भोगे जा रहे हैं। और जब हमारे रूप अच्छे परिणमित होते हैं तो हमें साता लगता है, और जब हमारे बुरे परिणमित होते हैं तो हमें असाता लगता है, ठीक है ना? ये दो दो, दो बात हो गई। अब जो बंध है, मतलब जो कर्म किए थे वो कर्म हमारे इस पुद्गल परमाणु से एक क्षेत्र अवगाह रूप के चिपक गए, उनका कोई काम नहीं है। अब जो रखे हुए हैं उनका भी कोई काम नहीं है। अब वो फल कैसे दे रहे हैं उसका काम है। किसका काम है? जो फल दे रहे हैं। क्यों? हमने कैसे भाव किए, कितने भी पुद्गल परमाणु कर्म रूप पड़ रहे, चिपक गए, कोई बात नहीं, चिपक जाने दो, है ना? अब चिपक गए और हमारे इस शरीर के साथ, आत्मा के साथ चिपके हुए एक तरफ़ पड़े हुए हैं तो पड़े रहने दो, क्या दिक्कत है? लेकिन जब उनका काल आया और वो काल दुख रूप या सुख रूप हुए, वो इंपॉर्टेंट रखता है कि वह कर्म हमें फल कैसे देते हैं। अब आपको वो कर्म फल अच्छे रूप में दे रहे हैं, टाइम पे भोजन मिल रहा है, टाइम पे मंदिर जा रहे हैं, टाइम पे सब कुछ कर रहे हैं, टाइम पे स्वाध्याय हो रहा है, सब कुछ मिल रहा है, और किसी को वही फल स्वाध्याय के लिए समय नहीं मिल रहा है, मंदिर जाने का टाइम नहीं मिल रहा है, घर परिवार में इतनी गृहस्थी में पड़े हुए कि धर्म याद नहीं आ रहा है, उनको वैसा फल मिल रहा है। देखो पढ़ते हैं, तथा इन आश्रव भावों से ज्ञानावरणादि कर्मों का बंध होता है। किससे? आश्रव भाव जो हुए थे उससे ज्ञानावरणादि कर्मों का बंध होता है। आई बात?
हमने दूसरे अधिकार में पढ़ा था, एक और हमने खाया भोजन का, वो कितने रूप परिणमित होता है? हड्डी रूप, मांस रूप, चमड़ी रूप, आँख रूप, बाल रूप, सब जगह बराबर डिवाइड हो जाता है। ऐसा तो है नहीं हड्डी के लिए कुछ गरम मसाला ज़्यादा डालते हो या फिर ब्लड बनने के लिए कुछ उसमें शक्कर डालते हो, ऐसा तो कोई खाना बनाते समय कोई प्रक्रिया करते क्या? नहीं करते, वो ऑटोमेटिक परिणमित हो जाता है। तो जैसे ही हम भाव करते हैं, ठीक है, उन भावों को बोलते हैं आश्रव भाव। क्या बोलते हैं? आश्रव भाव। मतलब आपने कर्मों के आने का दरवाज़ा खोला और दरवाज़ा खोला तो उसमें कर्म आए। आई बात? उसको बोलते हैं आश्रव भाव। और आश्रव भाव कैसे हुए थे? बोले इस वजह से हुए थे, जो आश्रव तत्व में बताया कि क्या मैं परद्रव्य का करता हूँ और मैं परद्रव्य को परिणमा सकता हूँ, उसके प्रति मोह रूपी मोह राग द्वेष करके उसके प्रति हमें अपनी आसक्ति पना बताना, वह हमारा क्या है? आश्रव भाव। उससे क्या होता है? तथा इन आश्रव भावों से ज्ञानावरणादि कर्मों का बंध होता है। ज्ञानावरणादि कौन कर्म? आठ कर्म। कौन कौन से?
आठ ज्ञान ज्ञान
बताओ छुट्टू, बताओ।
ग्यारहवाणी दसरावाणी और मोहिनी
हम्म
ज्ञान।
मोहिनी और
हाँ,
वेदनी आई।
वेदनी
दो जब अपन को ज्ञानावरणादि कर्म याद होंगे तभी तो उनका स्वरूप समझेंगे। बताओ,
मोहिनी।
हम, हम हमें दुकान के बारे में नॉलेज नहीं है और दुकान खोल के बैठ गए तो कितने दिन चलेगी? अभी हमें कर्मों के स्वरूप की बात नहीं है और हम यहाँ बैठे हैं तो हमें क्या पता क्या श्रद्धान में आएगा, क्या कर रहे हैं हम। देखो, ज्ञानावर्णी, दर्शनावर्णी, मोहिनी, अंतराय, वेदनी, आयु, नाम, गोत्र, कितने हो गए? आठ हो गए। तो कहा आश्रव भावों से ज्ञानावरणादि कर्मों का बंध होता है। ये पता क्यों याद नहीं आ रहा है? ये लेट आना, सो के देर से उठना, या उठ गए तो डर के मारे बाहर सीढ़ियों पे बैठे रहना, ये सब उनका कारण है, क्योंकि सब्जेक्ट तो आगे निकल जाता है। अब अगर हम दूसरा अधिकार फिर से पढ़ाएँगे, फिर से वही चीज समझाएँगे तो वो रिपीट होने लगेगा सब्जेक्ट। और तीसरे अधिकार में भी वही बात होगी, अब चौथे अधिकार में भी फिर से वही बात रिपीट कर रहे हैं। और चिंता नहीं करो, नौवीं तक करेंगे टोडरमल जी, पीछा नहीं छोड़ेंगे।
कल दस मंगलाचरण पढ़ रहे थे मंदिर में तो बाहर सुना सुना हम लोग को याद होगा मंगलाचरण।
हाँ हाँ,
तो ऐसे ही तो बार बार सुने तो याद हो जाए।
बार बार सुनेंगे तो याद होंगे। और हम जो भी कठिन शब्द आते हैं हम उनको बार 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 बोलते भी हैं, भेद प्रभेद आते हैं तो बार बार बोलते भी हैं कि जिससे याद हो जाए, लेकिन आएँगे तो याद होंगे। देखो, आश्रव भावों से ज्ञान वर्णादि कर्मों का बंध होता है। आठ के अलावा कुछ भी कर्मों का बंध नहीं होता है। देखो क्या होता है, कर्मों का बंधना मतलब तुम्हारे लिए जो सुख सुविधाएँ मिल रही हैं वो केवल आठों कर्मों के ही कारण मिल रही हैं।
आई बात समझ में? आठों कर्मों के ही कारण मिल रही। मतलब निमित्ताधीन भूत तो वो आठ कर्म है जो तेरे को संसार सागर में रुला रहे हैं, है ना? और संसार सागर में रुलाने का कारण ऐसा कि दूसरे को दिखा हुआ तुम स्वतंत्र दिख रहे हो और तुम अपने आप में परतंत्र हो, है ना? हमने गाड़ी ली तो गाड़ी में परतंत्र हो गए कि नहीं? दूसरे को दिख रहा है स्वतंत्र हो गए। तो वो जिस कर्म के उदय के कारण तुम्हारे लिए गाड़ी मिली थी तो कोई कर्म निमित्त था ना? अब उस कर्म के कारण तुम्हें गाड़ी रूपी पदार्थ मिला और उस पदार्थ में तुमने राग करके उससे बंध गए। तो बताओ तुम्हें संसार में रुलाने वाला कौन? कर्म है कि नहीं? तो ये जो आश्रव भाव है उनसे क्या होता है? कर्मों का बंधन होता है, संसार बढ़ता है। तथा उनका उदय होने पर ज्ञान दर्शन की हीनता होना। अब देखो उनका फल बता रहे हैं कैसे। आश्रव भावों के कारण ज्ञानावरण आदि कर्मों का बंध होता है, उससे क्या होता है? सबसे पहले तो क्या होता है? उदय होने पर। उदय होगा तभी काम होगा, उदय होगा तभी सामग्री मिलेगी, उदय होगा तभी आपको साता असाता का उदय आएगा, उदय होगा तभी आपको एक बार में याद हो जाएगा, उदय होगा तभी आपके कोई भी कार्य करते हुए पूरे हो जाएंगे, उदय होगा कभी कोई कार्य करते हुए पूरे नहीं होंगे, उदय होगा अच्छी आयु मिलेगी, उदय होगा अच्छा गोत्र मिल जाएगा। जो भी होगा उदय होने के कारण होता है। आई बात समझ में? तो जो तुमने कर्म यहाँ पर किए हैं, जो तुम भाव कर रहे हो, उनसे जो कर्मों का आश्रय हुआ है वह आश्रय लाभकारी नहीं है। क्यों? और जो बंध गए वो भी लाभकारी नहीं है। क्यों? क्योंकि भावों से तो उनकी उदीर्णा होती रहती है ना, कम ज्यादा होते रहते हैं। बांधे थे बहुत डेंजर प्रकार की और उदय में आ रहे हैं बहुत नॉर्मल प्रकार से। बोले क्यों? आपने उनको अपने भावों से उनका संक्रमण और वो किया ना, आपने उठापटक की ना कर्मों में, तो उत्कर्षण अपकर्षण किया, तो वो तो लाभकारी है नहीं ना, बंधना लाभकारी है और ना आश्रय भाव करना लाभकारी। अब लाभकारी क्या है कि वो उदय में कैसे आ रहे हैं। आई बात? अनिया ले जाओ उसको ऊपर ले जाओ, ले जाओ। हाँ देखो, उनका उदय होने पर ज्ञान दर्शन की हीनता होना। हीनता मतलब, हीनता होना मतलब ज्ञान प्रकट नहीं होना और चारित्र दर्शन हमारे लिए श्रद्धान में नहीं आना। कौन सा कर्म हो गया ये? ज्ञानावरणी दर्शनावरणी, दो कर्म हो गए, है ना।
ग्यारह दस ज्ञान
ज्ञानावरणी दर्शनावरणी कर्म का उदय जब उदय आता है तो हमें क्या फल मिलता है? हमें यह फल मिलता है कि हम जिसको भी पढ़ें उसका हमें ज्ञान नहीं होता है, जबकि तो हमारा कमाया हुआ है, और हमारा कमाया हुआ जब हमें मिल रहा है तो हमें ज्ञान ज्यादा होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, ये आठ कर्म सुख रूप नहीं है, ये आठ कर्म दुख रूप है, क्योंकि तुम्हारा स्वभाव तो कर्मातीत है।
अंतराय
इन कर्मों के कारण तुम्हें दुख होता है और तुम मानते क्या हो कि हमें सुख मिल रहा है। तो ज्ञानावरणादि कर्म का जब उदय आया, उदय आया, कर ज्ञानावरणी दर्शनावरणी का जब कर्म का उदय आया तो केक की विधि दस बार पढ़ने के बाद भी हमें श्रद्धान में नहीं आई। जब भी हम शक्कर डालते हैं तो वह ज्यादा डल जाती है, हमें उसका पूर्ण तरीके से ज्ञान प्राप्त नहीं हो रहा है। और जब ज्ञानावरणी दर्शनावरणी कर्म का क्षयोपशम होगा तो क्या होगा? वो एक बार में पढ़ने में आ जाएगी और एक बार श्रद्धान में आ जाएगी। तो बताओ, उदय ला, उदय लाभकारी है कि क्षय उपशम लाभकारी है? निक्कू बताओ, उदय लाभकारी है कि क्षय उपशम लाभकारी है?
क्षय उपशम लाभकारी है। अच्छा क्षय उपशम लाभकारी है।
आई बात समझ में? क्या लाभकारी है? क्षय उपशम लाभकारी है, क्योंकि हम तो पुरुषार्थ करते हैं, हम तो जो भी काम करना है करते हैं। लेकिन अब दर्शनावरणी कर्म के कारण अतत्व श्रद्धान हो रहा है, उसमें मेरी क्या गलती? बोले लाभ तो जब है कि दर्शनावरणी कर्म का क्षय उपशम हो जाए और हमें जो ज्ञान और दर्शन कर रहे हैं वो पूर्ण रूप से प्रकट हो जाए। आई बात? तो उदय लाभकारी नहीं है, क्या क्षय उपशम लाभकारी है? तो यहां कहते हैं उनका उदय होने पर, आई बात समझ में? अब उधर उनका उदय होने पर तो हमारे प्रॉफिट का काम की बात होगी कि हमारे नुकसान की बात होगी? पापा बताओ राजुल।
उदय होगा तो नुकसान होगा।
हाँ, उदय होगा तो नुकसान होगा ना, प्रॉफिट तो मिलेगा नहीं। और आई बात समझ में? दुकान खुलेगी तो पैसे आएंगे कि जाएंगे?
ये
आएंगे भी जाएंगे।
पैसे नहीं, नहीं, पैसे आएंगे कि जाएंगे?
आए।
आएंगे। तो वहां क्या दिखता है?
प्रॉफिट।
प्रॉफिट, कि हमारा कमाया हुआ प्रॉफिट हमें मिल रहा है। लेकिन यहां ज्ञानावरणादि आठों कर्मों की संरचना उल्टी है। यहां आएंगे तो दुख होगा और जाएंगे तो सुख होगा। आई बात समझ में? मैं क्या कहना चाह रहा हूं देखो, फिर से पढ़ते हैं, धीरे धीरे बोल रहा हूं, समझने की कोशिश करना। बहुत अच्छी चार पांच लाइनों में तो टोडरमल जी ने बहुत सरल बात कह दी है। देखो, आश्रव भावों से ज्ञानावरणादि आठ कर्मों का बंध होता है। अब बंध होता है तो हमारा कमाया हुआ है और हमारा कमाया हुआ अब हमारे लिए मिलने वाला है। लेकिन याद रखना, वह कमाया हुआ ऐसा है जिसके कारण तुम स्वतंत्र नहीं होगे, तुम बंध होगे।
और बंधना संसार है और स्वतंत्र होना मोक्ष है। और हम स्वतंत्र होना चाहते हैं, ये हमारी कामना है। तो बताओ ज्ञानावरणादि कर्मों का उदय करना पड़ेगा कि क्षय उपशम करना पड़ेगा? क्षय उपशम हमारे लिए करना पड़ेगा। अब उदय से हमारे लिए क्या क्या नुकसान हुआ, ये सुनेंगे। दर्शन ज्ञान की हीनता होना। हीनता हुई? आई बात समझ में? हमारा ज्ञान ज्ञान नहीं बन रहा है, हमारा दर्शन श्रद्धान दृष्टिकोण में नहीं आ रहा है, ये हमारी हीनता है। मिथ्यात्व कषाय रूप परिणमन होना, है ना? मिथ्यात्व दर्शन मोहिनी, कषाय रूप चारित्र मोहिनी। तो कौन सा कर्म आ गया? मोहिनी कर्म आ गया। आ गया कि नहीं? ये देखो, ये भी कमाया हुआ है आपका। क्या है? क्या हुआ है? कमाया हुआ। कैसा? मिथ्यात्व कषाय रूप परिणमन होना, उल्टी मान्यता रूप परिणमन होना, तत्व का तत्व श्रद्धान करना, संसार के विषय भोगों में सुख प्राप्ति करना, मेरे हैं, मेरे कमाए हुए हैं, मैं इनको भोग सकता हूँ, ऐसी मिथ्या मान्यता करके चारित्र रूप प्रत्येक कार्य में लेकर आना, यह क्या है? मोहिनी कर्म। कौन सा कर्म है? मोहिनी कर्म होना। तो देखो, मिथ्यात्व कषाय रूप परिणमन होना यह तुम्हारे लिए लाभकारी परिणमन है कि नुकसान वाला परिणमन है?
मिथ्यात कसाय मिथ्यात कसाय रूप परिणमन होना ये अपन हो लाभकारी नहीं है।
<laughs> एक बार में निकलना चाहिए। एक बार देखो, टोडरमल जी अपने लिए बता क्या रहे हैं? देखो, ये बता रहे हैं कि देखो, तुम संसार में जितनी भी सुख सुविधाएँ तुम्हारे लिए मिली है मिली है ना, ये सब सुख सुविधाएँ तुम जो सुख रूप मान रहे हो, ये दुख रूप ही है। पहले ये निर्णय तो करो। जब तुम उसके प्रति अपनी सुख बुद्धि लगाओगे, हमारा कमाया हुआ हमारा भोगा हुआ करोगे, तो तुम्हें संसार सुख कैसे, संसार सुख के कैसे छोड़ोगे? बताओ। नहीं छोड़ने वाले। तो यहाँ कह रहे हैं कि देखो, मिथ्यात्व कषाय रूप परिणमन होना यह तुम्हारा कमाया हुआ है कि तुम्हारा नुकसान वाला पदार्थ है,
मिथ्या नुकसान
नुकसान वाला।
और कमाया हुआ किसका है?
स्वयं
अपना।
स्वयं का। और स्वयं का कमाया हुआ किसको नुकसान दे रहा है? स्वयं को। मतलब आपने अपने अंतरंग में शुगर खा खा के, शक्कर खा खा के एक ऐसा रोग पाल लिया है जिस रोग से तुम्हारा शरीर को वो शुगर खा रही है। आई बात समझ में? क्या कह रहे हैं?
तो नुकसान कर रही।
शुगर नुकसान कर रही है और आप खाने की इच्छा कर रहे हो और प्रति समय खा रहे हो। तो बताओ रोग कौन लेके आ रहा है? स्वयं लेके आ रहा है। और दुखी कौन हो रहा है? स्वयं हो रहे हो। ये सब आया किससे? बोले ये सब आया मिथ्यात्व कषाय आदि भाव रूप मोहिनी कर्म के उदय से। ठीक है, चाहा हुआ ना होना कौन सा कर्म है?
अंतराय का।
कौन सा? अंतराय कर्म। चाहा हुआ ना होना, जैसी तुमने इच्छा की थी और वैसा वो कार्य परिणमित हो नहीं रहा है। कौन सा कर्म का उदय आया? अंतराय कर्म का। अब ये बताओ जो अंतराय कर्म है, इसके उदय आने से फ़ायदा होगा कि इसके क्षय उपशम से फ़ायदा होगा? क्षय उपशम से। तो क्या होगा? सारे काम बन जाएँगे।
बने तो है तो भी उदय फिर है।
हाँ मतलब देखो देखो अंतराय कर्म का उदय आया तो हमारे काम रुक गए और और अंतराय कर्म का जब क्षय उपशम हुआ तो हमारे काम बन गए।
नहीं ना बन
आई बात समझ में? यही हो गया ना, यही हो गया ना। तो यहाँ क्या हुआ? चाहा हुआ ना होना, जैसा तुमने इच्छा की है वैसा तुम्हारा नहीं हो रहा है। इससे क्या है? अंतराय कर्म का उदय है, उदय है। अब ये बताओ, ये उदय किसने कमाया?
स्वयं।
किसने कमाया?
बनने तो कलेक्टर पर नहीं बन पाए।
नहीं बन पा रहे।
ज्ञान।
तो ये कमाया हुआ किसका है?
अपना
देखो, आश्रव भावों से ज्ञानावरणादि कर्म का बंध होता है, पहली लाइन, और हम आश्रव भाव, आश्रव तत्व संबंधी भूल में कर चुके हैं। आई बात समझ लें? मतलब अब हम कमा चुके हैं, अब हमारे भोगने की बाद बारी आ रही है। तो जब ज्ञानावरणादि कर्म कमाया था और दर्शनावरणी कर्म कमाया था, तो उससे क्या मिला हमारे लिए? हमारी ज्ञान की हीनता हो गई, दर्शन की हीनता हो गई। मोहिनी कर्म जब हमने कमाया था तो उससे क्या हुआ? बोले मिथ्यात्वादिक भाव हुए, क्रोध मान मान, क्रोध मान माया लोभ रूप कषाय रूप परिणाम हुए, ये कमाई मिली।
संयम धारण नहीं कर पाए सारे।
और फिर अंतराय कर्म हमने जब कमाया था, तो अंतराय कर्म जब हमने कमाया था तो क्या हुआ? जो भी हम चाहने की कोशिश कर रहे थे वह पूरा नहीं हो रहा था। किसका कमाया हुआ था? किसका? मेरा। किसका? मेरा। सुख दुख का कारण मिलना, कौन सा? सुख साता, दुख असाता का कारण मिलना, कौन सा कर्म? वेदनीय कर्म। कौन सा कर्म? वेदनीय कर्म।
सात आठ साल।
तो देखो, सुख दुख का कारण मिला तो वेदनीय कर्म के उदय से सुख और दुख के कारण मिलते हैं। तो जब हमने आश्रव भाव करके वेदनीय कर्म कमाया था तो हमें सुख के कारण मिले और हमें दुख के कारण मिले। किसको मिले? हमें, है ना?
हम नहीं हम नहीं करे थे
अब देखो, शरीर संयोग रहना आयु कर्म, संयोग रहना, संयोग मतलब 80 साल, 70 साल, 15 साल, 20 साल, 50 साल, तुम्हारा जीव का साथ शरीर का जो संयोग है ये इतने साल का मिला है, ये किससे?
नाम करो।
आयु कर्म।
अब तुमने पूर्व भाव में आश्रव भाव किए थे, उस आश्रव भावों की तुम्हारी कमाई ये हुई कि तुम्हारे लिए 40 वर्ष की आयु मिली, 50 वर्ष की आयु मिली, किसी को 80 वर्ष की आयु मिली, किसी को पापा छह महीने की आयु मिली। किसका कमाया हुआ था? अरे बोलते जाओ भाई, अरे ज़ोर से बोलो ऐसा उत्साह के साथ, अपनी कमाई खा रहे हो दूसरे की थोड़ा खा रहे हो भाई, बहुत स्वाभिमानी है।
हमारा
अपनी कमाई खाने में बोलने में इतनी डर, किसकी कमाई?
डरा हमने ऐसा नहीं करो ये डरा
करना चाहिए जो भाव छुपा
बंध तत्व संबंधी भूल बता रहे हैं। सोचो तो ये चार लाइनों में छह लाइनों में हमें समझाने की कोशिश करना है। टोडरमल जी ने पूरी यथार्थता उसमें रख दी। अरे भाई समझो कि किसकी कमाई खा रहे हो,
स्वयं
स्वयं
स्वयं की ना। तो देखो है ना, आश्रय भावों से ज्ञानावरणादि कर्म का बंध हुआ था और हमने आश्रय भाव कर चुके हैं, अब हम कर्म कमा चुके हैं, अब उसकी कमाई हम खा रहे हैं और उस कमाई के कारण तुम्हारा शरीर का संयोग हुआ, अस्सी वर्ष का, सत्तर वर्ष का, पचास वर्ष का, ठीक है। गति जाति शरीर आदि का उत्पन्न होना, मनुष्य गति मिली, कौन सा कर्म आ गया ये? नाम कर्म।
नाम कर्म
क्या मिला? शरीर मिला ना, गति मिली, नाम कर्म, यशस कीर्ति नाम कर्म का, अपयश कीर्ति नाम कर्म का, मनुष्य आयु का, त्रियंच आयु का है, शरीर मिला, सुगुण सुस्वर नाम कर्म का, स्वरूप हुए, कुरूप हुए, लंबे हुए, नाटे हुए, बढ़िया बिल्कुल मतलब कांतिमय हुए, सब प्रकार से घुलन मिलनसार हुए, किसी से पृथक रहे, सब कुछ मिला ना, किसे, किससे मिला? नाम कर्म के उदय से मिला। तो नाम कर्म के उदय से आज तुम्हें जो चीज भी मिली है, चाहे वो चीज अच्छी मिली हो और वो चाहे वो चीज गंदी मिली हो, खराब मिली हो, तो बताओ किसकी कमाई है?
स्वयं
किसकी कमाई है?
स्वयं की।
स्वयं की कमाई है ना। और स्वयं की कमाई खाने में तो बहुत मजा आता है, हैं?
जैसी कमाई करी जो ऊंचो मज़ा
वैसे मजा है, मतलब स्वयं की कमाई करने में तो बहुत आनंद आता है कि हम पराश्रित नहीं है, हम स्वतंत्र हैं। आई बात समझ में? कहते हैं कि देखो गति, गति चारों गतियों में कोई भी गति, जाति अपनी अपेक्षा से जो भी आपको मिली हुई है, है ना, शरीर आदि का उत्पन्न होना, है ना, जाति में ये ले लेना कौन सी जाति, एक इंद्रिय, दो इंद्रिय, त्रि इंद्रिय, चार इंद्रिय, पंचेंद्रिय, सैनी असैनी, आई बात। और गति में नरक गति, मनुष्य गति, त्रियंच गति और देव गति। शरीर आदि का उत्पन्न होना, लंबा, ठिगना, काला, गोरा, सुस्वर, दुस्वर, बिल्कुल अट्रैक्टिव पना, बिल्कुल हीरो की तरह, कभी विलन की तरह, अलग अलग प्रकार की, है ना, हमारा कमाया हुआ है। नीच उच्च कुल का पाना, किसका कमाया हुआ है?
स्वयं
नीच गोत्र कर्म, है ना? हमारा कमाया हुआ है, हमें मिला है। ये कौन सा कर्म हो गया? गोत्र कर्म। अब आठ कर्म की बात टोडरमल जी ने यहाँ चार लाइनों में कर दी। दूसरे अधिकार में भी कराए, तीसरे में भी कराए, चौथे में भी किया। ठीक है, अब हम रिपीट करते हैं। आश्रव भाव जब हमने पिछले बार किए थे, है ना, एक दुकान हमने खोली थी, उस दुकान का काम आश्रव भावों के करना, एक पैसे आना था, पैसे आना था आश्रव भाव रूप, और वह कमाई हमने इकट्ठी की थी, उस कमाई के कारण हमें ज्ञानावरणादि रूप एक कर्म का उदय मिला था, और उस उदय के कारण क्या मिला? ज्ञान दर्शन की हीनता हुई। सभी पढ़ेंगे, ठीक है। एक मोहिनी कर्म का हमने कमाई की थी, मोहिनी कर्म के कारण मिथ्यात्व कषाय रूप परिणमन हुआ था। और फिर एक अंतराय कर्म की हमने कमाई की थी, जिससे हमारा चाहा हुआ नहीं हो रहा था। उसके बाद हमने एक वेदनीय कर्म की कमाई की थी, उससे सुख और दुख का कारण मिल रहे थे। उसके बाद हमने आयु कर्म की कमाई की थी, तो जिससे शरीर का संयोग अवस्थाएँ मिलनी हो रही थी। उसके बाद हमने नाम कर्म का कमाई की थी, उससे गति जाति शरीर आदि उत्पन्न हुए थे। उसके बाद हमने गोत्र कर्म की कमाई की थी, उससे हमें नीच कुल का पाना हुआ था। आई बात समझ में? अब देखो, अब देखो, देखो, ये तो हो गई इस काल की बात। किस काल की? पंचम काल मनुष्य गति जैन कुल की, जहाँ हम बैठे हुए हैं, जो पर्याय हम धारण किए हुए हैं यहाँ पर। अब जाओ बैक पीछे, इसके पहले कौन सी पर्याय में थे पता नहीं, चलो अपनी अपनी मान लो, अरे सब मान लो कि हम देवगति से आए हैं, ठीक है। तो जब देवगति में जो पर्याय हमारे लिए मिली थी, वह पर्याय किसका फल था? पूर्व भाव के आश्रव भावों का फल था। किसका कमाया मिला था?
स्वयं स्वयं
किसका कमाया? दूसरे ने कमाई खाई थी क्या? दूसरे के कमाने के मिला था। उसके पहले किसकी कमाई मिली थी? उसके पहले जो गति मिली थी वो कौन सी कमाई मिली थी? उसके पहले जो कौन सी कमाई मिली थी?
स्वयं
उसके पहले जो कौन सी मिली थी?
सब स्वयं।
अब जाओ अनंतों काल पहले, अनंत अनंत काल पहले चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ, चले गए, कहां तक पहुंच गए?
अनंत काल।
निगोद का। कहां तक पहुंच गए? निगोद तक पहुंच गए कि नहीं? अब तुमने निगोद मतलब सीधा पापा, जब से इस जीव का, इस विश्व का निर्माण हुआ है तब से, तब से इस जीव ने स्वयं की ही कमाई खाई है, दूसरे की कमाई नहीं खाई। भाव किए शरीर बना, भाव किए शरीर बना, भाव किए शरीर बना, भाव किए शरीर में। अब बताओ कि जो ये तो अग्रिम मिथ्यात्व तो हो गया ना, अग्रिम मिथ्यात्व हो गया, पीछे तक पहुंच गए, बिल्कुल लास्ट तक पहुंच गए। ये, ये साइकिल रेगुलर चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, कोई परिवर्तन नहीं आया, नहीं पाए, नहीं आया ना। अब देखो, इनके होने में मूल कारण कर्म है। इनके होने में मूल कारण कर्म है, क्योंकि हमने कर्म कमाए थे, उस कर्म के कारण हमें ये सब साधन मिल रहे और ये हर पर्याय में हमारे लिए मिलते हैं। उसे यह पहचानता नहीं है।
जानता तो है पर
देखो क्या कहा, उसे यह पहचानता नहीं है। अगर हम इतनी बात नहीं करें, इतनी बात धीरे धीरे से आपको एक एक चीज नहीं स्पष्ट करवाएं या नहीं बोलें या नहीं समझवाएं, तो बुते मुझे बताओ, अभी तक हम कर्मों के फल को सुख रूप मान रहे थे कि नहीं?
नहीं तो कहीं मान रहा है
देखो देखो देखो, जब हमें कोई सुख सुविधा मिलती है, हमारा चाह चाहा हुआ हो जाता है तो हम सुख मान लेते हैं, और जब हमारा चाहा हुआ नहीं मिलता तो हम दुख मान लेते हैं। नाम नाम कर्म के उदय से आपको शरीर मिला, अगर आप गोरे हो गए तो अपने आप में फूले नहीं समाओगे, और अगर आप काले हो गए तो अपने आप में दुखी रहोगे। सब प्रकार का है ना। अगर आपको पैसे उपलब्धता संसाधन आदि आपके लिए मिल रहे हैं तो आप सुखी हो जाओगे, और अगर आपसे छिन रहे हैं तो आप दुखी हो जाओगे। आपको एक बार में याद हो जाता है तो आप अपने आप को विद्वान समझने लगोगे, और आपको एक बार में याद नहीं होता तो आप अपने आप को अज्ञानी समझने लगोगे। ऐसा ही होता है ना। तो जब आप सब कुछ आपके अनुरूप सुख सुविधाएं, ज्ञान, रूप स्वरूप सब कुछ, कुल जाति समाज सब कुछ मिलता है, तो अपने आप को ज्ञानवान समझते हो। और जब यही चीज आपको दुख रूप मिलता है, दुख रूप मिलता है, तो आप अपने आप को हीन भाव रूप समझते हो। अब मुझे बताओ, ये सुख रूप और ये हीन रूप किसका कमाया हुआ है?
अपने स्वयं का सब स्वयं की ये जो कर्म स्वभाव सो
स्वयं का।
फल निश्चय ही किसका कमाया हुआ है?
अपने आप।
स्वयं का कमाया हुआ है। तो मुझे बताओ, जब स्वयं का कमाया हुआ है तो स्वयं की कमाई खाने में दुख कैसा? आई बात समझ में पापा? स्वयं की कमाई कमाई खाने में दुख कैसा है? स्पष्टता को समझ में आ रही मम्मी? कुछ समझ में आ रही कि इस जीव के इनके होने से मूल कारण कर्म है। समझो ना, कर्म सिद्धांत को समझो ना कि कैसे कर्म फल हमारे लिए देते हैं। हम अपने आश्रय भावों की वजह से कर्मों के कारण इस संसार में रुल रहे हैं, सुख रूप दुख रूप परिणाम कर रहे हैं। इन सब का मूल कारण क्या है? कर्म है, और कर्म हमारे आश्रय भावों से बनते हैं। अब देखो, इसे यह पहचानता नहीं है क्योंकि वह सूक्ष्म है।
कैसे सूक्ष्म है?
देखा तो नहीं।
दिखते नहीं है। हम अपने भाव करते हैं, भाव की इतनी तीव्र पराकाष्ठा है कि एक सेकंड में इतने भाव बन जाते हैं कि हमें वो पकड़ में नहीं आते। और पकड़ में नहीं आते, जब पकड़ में नहीं आते हैं तो हम उसकी तरफ़ गौर नहीं करते। और गौर नहीं करते ना तो आश्रव तो चल ही रहा है परमानेंट। और आश्रव जब चल रहा है तो तुम्हारे उदय में आएगा कि नहीं? उदय में आएगा। लेकिन इतने सूक्ष्म है, हमारे लिए वो दिखाई नहीं देते।
है तो पुद्गल
है तो पुद्गल परमाणु, हमें दिखाई नहीं देते, क्योंकि वह सूक्ष्म है, इसे दिखाई नहीं देता। चलो ठीक है, नहीं दिखाई देता। हमने ये मान लिया कि हमें कर्म दिखाई नहीं देते और कर्मों का आश्रय हो रहा है, तुम्हारी बात ठीक है, अब हम इसे कैसे माने?
सकने में तो आते
बताओ पापा, कैसे माने?
अनुभव में तो आते।
अरे ऐसे मानो कि भाई ज्ञानावरणादि कर्म के ज्ञान दर्शन की हीनता हो गई। अरे मोहिनी कर्म के उदय से मिथ्यात्व कसाय भाव हो गए, है ना? अंतराय कर्म के उदय से तेरा चाहा हुआ नहीं हो रहा है, वेदनीय कर्म से तेरे को सुख दुख मिल रहे हैं और आयु कर्म के उदय से तेरे को शरीर का संयोग मिल रहा है, नाम नाम कर्म के उदय से तेरे को गति जाति शरीर आदि उत्पन्न हो रहे हैं और गोत्र के उदय से तेरे को ऊंच नीच कुल गोत्र मिल रहे हैं। मिल रहे हैं कि नहीं? हम भोग रहे हैं कि नहीं? जब तू इनकी सत्ता को स्वीकार कर रहा है तो तू कर्म की सत्ता को स्वीकार क्यों नहीं कर रहा कि हमें उनके वजह से ये सब मिला है?
एक सुंदर है एक कुरूप है तो की सुंदरता देख के ने पुण्य करो ये अपन ने पाप।
अब क्या समझ रहा है कि ये जो कर्म हो रहे हैं, ये जो भाव हो रहे हैं, ये जो सामान जो सब घर परिवार स्त्री पुत्र मकान ज़मीन जायदाद हमें मिल रहे हैं, ये जो स्वरूप करूप गुरूप सब मिल रहा है, ये सब मेरा है। क्या है? ये सब मेरा है। टोडरमल जी यहाँ पर ये बताने की बात कर रहे हैं कि देखो, इस जीव की अनादिकाल से बंध तत्व संबंधी भूल ये है कि यह जेल में डला हुआ है और जेल में इसने आश्रय भाव करके नाना प्रकार के साधन इकट्ठे कर लिए। अब ये जीव उसके बीच में बंध गया। क्या बंध गया? बंध गया। और अपने आप को उस जेल में रह के कैदी नहीं मान रहा है। यह जीव अपने आप को उसमें रह के ये मान रहा है कि मैं सुख सुविधाएँ भोग रहा हूँ,
बंद है वो।
स्वतंत्र
स्वतंत्र मान रहा है। यही तो समझाने वाले टोडरमल जी देखो कहते हैं क्योंकि वह सूक्ष्म है, वो दिखाई नहीं देता। जब जब भी उससे बात कहो क्यों भैया अच्छा होगा तो भाई देखो कितना पुण्य का उदय है, ये सब सामग्री मिल गई। और जब इसका काम हुआ नहीं बनता है तो क्या कहता है, अरे भैया अब होनहारी ऐसी थी, उदय अधीन थी। अभी टोडरमल जी कहने वाले सब प्रकार का सब भांडा फोड़ किसके ऊपर डाल देता है, कर्म के ऊपर डाल देता है।
कर्म के
और जब इसके सुख सुविधा रूप सब सामग्री इसको मिलती है, इसके अनुरूप सब चलते हैं, तो क्या मानता है?
मैंने
मैंने किया, मैंने, मेरा, मेरे द्वारा हुआ।
मैंने मेरा। दो शब्द बहुत खराब।
ये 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 दुविधा क्यों, ये दो आचरण क्यों? अगर स्वभाव स्वभाव है तो स्वभाव एक तरफ रहना पूरा व्यवहार रूप क्यों परिणमा रहा है? मतलब तू अभी इस कर्म बंधन की प्रक्रिया को समझने वाला नहीं है। तू ऐसी जेल में डला है कि तू अपना ही कमाया हुआ उस जेल में अपना कमाया हुआ देख रहा है, और तेरे को ये पता नहीं है कि अरे ये सब गलतियां तो मेरे ही कारण से हुई थी। आई बात समझ में? आज मैं नरकों की गति में इतने कष्ट भोग रहा हूं, मेरे को मारा काटा चीड़ा फाड़ा दुनिया भर का हो रहा है, अरे ये तो मेरा ही कमाया हुआ था। आज इस मनुष्य गति के समय में मेरा चाहा हुआ नहीं हो रहा, मेरा ग्राहक मेरे रूप नहीं परिणमा रहा, मद्दे का समय है, पैसे नहीं आ रहे हैं, खर्चे बराबरों की लाइन लगी हुई है, तो अरे ये तो मेरा ही कमाया हुआ है, ये दूसरे का कमाया हुआ तो है ही नहीं। मैं किस पर आरोप डालूं? मैं संसार को आरोप दूं, मैं मोदी को गाली दूं, मैं कौन सा मुख्यमंत्री नया
मोहन मोहन
मोहन यादव।
मोहन यादव को गलती दूं, मैं कांग्रेस सरकार को गलती दूं, मैं बीजेपी सरकार को गलती दूं, मैं यहां के विधायक सांसद मंत्रियों को गाली दूं? किसका कमाया हुआ है? किसका? स्वयं का ना। लेकिन यह जीव पहचानता नहीं है क्योंकि वह सूक्ष्म है। टोडरमल जी कह रहे हैं कि देख पहले परिणाम देख ले तू कैसे हो रहे हैं, तेरे भाव देख ले कैसे हो रहे हैं, तेरे सुख सुविधाएं देख ले कैसी मिल रही, तेरे को सामग्री देख ले कैसी मिल रही है। अगर ये कर्मों की व्यवस्था ना हो ना मम्मी तो सब बड़े आदमी हो, और अगर कर्मों की व्यवस्था ना हो तो सब गरीब हो, अगर कर्मों की व्यवस्था ना हो तो सब जैन कुल में पैदा हो, कर्मों की व्यवस्था ना हो तो भाई साहब सब प्रकार की अर्थव्यवस्था पूरी डगमगा जाए। आज ये व्यापार धंधे हैं चलते हैं ना, ये सब कर्मों की व्यवस्था ही से चलते हैं।
एक कुछ नहीं कर रहा और वो पैसा कमा रहा और जो
पैसा कमा रहा है और एक चौबीस घंटे मजदूरी कर रहा है, उसको दो सौ रुपए तीन सौ रुपए मिल रहा है। किसकी व्यवस्था है सब? कर्मों की। तो तेरे को साक्षात ये नजर आ रहे हैं कि नहीं है? टोडरमल जी कह रहे हैं कि देख यह जीव इनको पहचानता नहीं है क्योंकि ये सूक्ष्म है, इसे दिखाई देता नहीं तथा वह इनको इन कार्यों का कर्ता दिखाई नहीं देता। क्या कहते हैं? वह क्या? वह क्या? वह कौन?
अपना स्वयं स्वयं।
ना ना ना, कर्म।
ठीक
कर्म इनको इन कार्यों का कर्ता दिखाई नहीं देता। जो कर्म तूने बांधे थे वो कर्म इस भाव में तेरे को उदय में आने पर कर्म दिखाई नहीं देते।
पापा, समझ में आ रही क्या कह रहे हैं टोडरमल जी? देखो, पहली बात, मूल कारण कर्म है है ना? अब ये जीव इस कर्म को पहचानता नहीं है। क्यों नहीं पहचानता? क्योंकि बहुत सूक्ष्म है। और सूक्ष्म होने के कारण इसको दिखाई नहीं देते। और दिखाई नहीं देते तो क्या करता है? यह जीव उन कर्मों को इन कार्यों का कर्ता नहीं मानता है कि कोई ज्ञान वर्णादि कर्म यहाँ खड़ा है और ये मुझे याद नहीं करने दे रहा है। एक अंतराय कर्म यहाँ खड़ा है कि जो मेरे को कार्य को करना होना नहीं सिद्ध कर पा रहा है। एक आयु कर्म है कि जो मेरी छोटी आयु उसने दे दी। एक गोत्र कर्म है कि मुझे नीच कुल दे दिया। ये उस कर्मों को नहीं देखता है। जबकि कमाया हुआ किसका है? स्वयं का, कर्मों का है। कर्म, कर्मों के अधीन तेरी ये दशा हो रही है। अब अब कर्म दिखाई नहीं दे रहे। कर्म सूक्ष्म है, कर्म को पहचान नहीं पा रहा है, कर्म को पकड़ नहीं पा रहा है है ना? तो यह जीव भूल जाता है कि यह सब जो दशा हो रही है, ये कर्मों के कारण हो रही है। भूल जाता है।
वो कछु न बनो कर्मों को दोष देने लगे।
कर्म दोष देने लगे कर्मों के लिए। तो भूल तो देखो क्या है, वह इसको, वह वह इसको इन कार्यों का कर्ता दिखाई नहीं देता। वह वह कौन? कर्म। इसको इसको कौन? जीव। वह इसको मतलब कर्म जीव को इन कार्यों के कर्ता दिखाई नहीं देते। इसलिए इनके होने में या तो अपने को कर्ता मानता है। क्या कहते हैं? इसलिए इनके होने में या तो अपने को कर्ता मानता है कि मैंने कमाया, मैंने खाया, मेरे शरीर के द्वारा क्रिया हुई, मेरे द्वारा हुआ, मैं पैसे नहीं कमाता तो आज इतने घर मकीन ज़मीन जायदाद नहीं मिलता। अगर मैं मेहनत नहीं करता तो ऐसा नहीं होता, अगर मैं ऐसा नहीं करता, घर परिवार नहीं चलाता तो ऐसा नहीं होता। क्या करता है? यह सब चीज़ उदयाधीन ना मान के कर्माधीन कर, कर्ता बुद्धि के साथ मानता है, कर्माधीन नहीं मानता। देखो यहाँ पर उपादान क्रिया के बस जब कोई कार्य होता है तो निमित्त कोई ना कोई खड़ा होता है। आई बात समझ में? निमित्त के कारण काम नहीं होता है, लेकिन निमित्त वहाँ पर खड़ा होता है। अब तेरे को जो भी सामग्री मिल रही है, ये सब तेरे उपादानगत योग्यता से हो रही है। अब खड़ा कौन है? निमित्त। निमित्त में कौन खड़ा है? ज्ञान वर्णादि आठ कर्म। आई बात समझ में? है ना? और कमाए हुए किसके हैं? स्वयं। और यह जीव इतने सूक्ष्म स्थूल होने पर उन भावों को नहीं समझ रहा है। और क्या कह रहा है? कह रहा है कि इनके होने में या अपने को करता मानता है। इनके होने में कार्य तेरी तरह सिद्ध हो जाने में अपने को करता मानता है। और जब तेरे का कार्य सिद्ध नहीं होता तो कहते हैं कर्म विकट बलवान, क्या कहते हैं?
करम बड़े जगत में फेरत है।
जगत में पेरत, कर्म बड़े बलवान जगत में पेरत है। और जब काम सिद्ध हो जाता है, कर्म बड़े बलवान, पुण्य कर्म बड़े बलवान, सुख सुविधा मिलती है। मतलब कैसे भी करके यह जीव स्वयं की गलती मानता नहीं है। तो देखो, इसके लिए होने में या तो अपने को इस, इसलिए इसलिए इनके होने में या तो अपने को कर्ता मानता है या किसी और को कर्ता मानता है, किसी और को कर्ता मानता है, है? दुकान के कारण पैसे आए, फलाने के कारण ऐसा काम हुआ, ढिकाने के कारण ऐसा काम हुआ, पुण्य का उदय था तो ऐसा काम हो गया, ऐसे नक्षत्र मिल गए, उस समय हमने ये काम तुरंत क्रिया की, उसके कारण से मेरा ये काम बन गया। आई बात समझ में? रेत सस्ती थी तो मकान बन गया, सीमेंट सस्ती थी तो मकान बन गया, लोहा सस्ती था तो मकान बन गया। बताओ, वो सस्ता था तब मकान बना कि, कि उपादान गति योग्यता से मकान बना?
उपादान गति योग्यता से।
अगर रेत सस्ती थी, सीमेंट सस्ती थी तो पड़ोसी का भी बन जाना था, उसका तो नहीं बना, तुम्हारा बना। आई बात समझ में? तो देखो क्या होता है कि यह जीव कर्मों की व्यवस्था को पहचानता नहीं है, वो सूक्ष्म है और सारी सुख सुविधाएँ भोगते हुए कहता है कि मैंने कमाया, मैंने भोगा, मैं नहीं कमाता तो मैं ये काम नहीं होता। इसलिए इनके होने में या तो अपने को कर्ता मानता है या किसी और को कर्ता मानता है, तथा अपना या अन्य का कर्तापना भाषित ना हो तो अपना तथा अपना या अन्य का कर्ता, खुद ने किया और तेरा काम सिद्ध नहीं हुआ, और अन्य का कर्ता हुआ और उसने तेरे को काम करने में बेईमानी कर दी और तेरा काम सिद्ध नहीं हुआ, अपने अपने रूप काम रूप परिणमित नहीं हुए, जैसा मैंने चाहा था वैसा हमको नहीं मिलिया, नहीं मिला। भाषित ना हो तो मूढ़ होकर भवितव्य को मानता है। मूढ़ मतलब मूर्ख होकर, स्वभाव से नहीं समझेगा। टोडरमल जी कह रहे हैं कि यह पागल बुद्धि करके होनहार के ऊपर छोड़ देता है। मतलब हमारे पांचों उंगली घी में, हमारी पांचों उंगली घी में। वो कौन से प्रदेश का मुख्यमंत्री है? बिहार का है शायद। कि पार्टी कोई भी रहे हम तो मुख्यमंत्री बनेंगे, पार्टी किसी की भी रहे, चाहे बीजेपी की रहे, चाहे कांग्रेस की रहे और चाहे सपा की रहे, मुख्यमंत्री तो हमें ही बनना है। बोले क्यों? जैसे ही पता चला कि इस तरफ हवा है, पार्टी बदल ली, फिर इस तरफ हवा है, फिर पार्टी बदल ली, फिर इस तरफ हवा है, फिर पार्टी बदल ली, और विधायक हमारे पास है ही तो मुख्यमंत्री बनेंगे ही। है? तो क्या करता है यह जीव? कौन सा है वो? नीतीश कुमार।
ऐसे यह जीव जब साता का उदय होता है और पुण्य रूप क्रिया कार्य करता है तो यह मानता नहीं है कि यह कर्मों के कारण हो रहा है। और जब इसकी अशुभ भाव रूप परिणाम होते हैं, इसके कर्तापने का पे ठेस लगती है तो यह क्या होनहार और भवितव्य के ऊपर डाल देता है। मतलब तुम भवितव्यता और होनहार की सत्ता को समझ तो रहे हो, लेकिन कर्म की सत्ता को नहीं समझ रहे हो। सुख रूप में, पुण्य रूप में ए, हर प्रकार के संयोग मिलने पर तुम कर्माधीन उसको मान नहीं रहे हो तो फूले नहीं समा रहे हो। और जब वही कर्म तेरे को दुख देने वाले आते हैं तो हाय हाय करके छाती पीट रहे हो। और कह रहे हो कि भैया अब क्या करें भैया, पाप का उदय ऐसा चल रहा है, असाता का उदय ऐसा है। अरे भैया होनहार भवितव्यता उसकी है। तो टोडरमल जी कह रहे हैं कि देखो हमें यहाँ पर बंध तत्व समझाना नहीं है। बंध तत्व समझाने में ऐसा है कि जो तूने आसरा भाव किए हैं, अब तेरे को वो भाव उदय रूप में सुख रूप मिले या उदय रूप में दुख रूप मिले, तू उन भावों को समझ और उन भावों में समता रूप परिणाम कर और समता रूप परिणाम करके तू ये देख, भेद विज्ञान करके दृष्टि डाल कि अरे ये तो मेरा कमाया हुआ है, ये मेरा कमाया हुआ है। और अगर मैंने फिर से इनमें अशुभ भाव रूप परिणाम किए और देह के प्रति ममत्व बुद्धि की और चाहा हुआ और ना चाहा हुआ मैं अपना ज्ञान लगाया, तो अगले भाव में ऐसे ही सोटे फिर से पड़ने वाले हैं। क्यों? क्योंकि इधर तो बंध तत्व की परिभाषा टोडरमल जी ने बता दी, अगले भाव में कौन बताएगा? आई बात समझ में पापा नहीं आ रही। अगले भाव में कौन बताएगा कि ये सुख सुविधाएँ तेरे बंध के कारण है? यहाँ तो टोडरमल जी ने बता दी। इसलिए बंध तत्व की परिभाषा नहीं, बंध तत्व की परिभाषा याद करना नहीं, बंध को समझना बहुत यथार्थकारी है कि देखो सुख सुविधाएँ कर्माधीन हैं, कर्मों के उदय से मिलती हैं और इस इस भाव में, इस जीवन में कर्मों के उदय से सब कुछ मिल रहा है। और अगर बाई चांस अगर मैंने इधर भी गलत भाव किए तो अगले भाव फिर से हमारे लिए यही कर्माधीन अवस्था मिलेगी। क्यों? क्योंकि अभी प्रैक्टिकल किया था ना हमने, इधर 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 जाके कहां तक गए थे?
कर्म
अनंत काल तक गए थे। तो अब देख लो, अगर तुमने ये व्यवस्था नहीं समझी तो अब कितने काल और तुम्हारे दिख रहे हैं। देखो अपने अपने को दर्पण में देखो जरा, कितने भाव दिखाई दे रहे हैं, अनंत भाव दिखाई दे रहे हैं।
अनंत भाव।
अब सोच लो ये व्यवस्था है।
निर्णय कर लिया भैया अपनो
कर्म विचारी कौन भूल मेरी नहीं जाई।
रियति तो देखो मूढ़ होकर भवितव्य को मानता है। इस प्रकार बंध तत्व का यथार्थ ज्ञान होने पर अयथार्थ श्रद्धान होता है। इस प्रकार बंध तत्व का अयथार्थ ज्ञान होने से, बंध तत्व का ज्ञान यथार्थ नहीं होने से अयथार्थ श्रद्धान हो जाता है। सुख में सुमरन सब करें, दुख में करे ना कोई, है?
जो दुख में सुमरन करे।
जो दुख में सुमरन करे, जो सुख में सुमरन करे, दुख काहे को हुए।
नहीं जो सुख में
<laughs>
प्रेमी हमने कर्मों से।
कर्मों से लड़ते देखे। तो आज अपनी बंध तत्व संबंधी अयथार्थ श्रद्धान की बात हुई, कल संबर तत्व संबंधी अयथार्थ की बात करेंगे। सहजानंदी शोध।